हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। चलिए आज के लेक्चर में हम बात करने वाले हैं hydrides के बारे में। तो जैसे कि आप ऑलरेडी जानते हो कि इस चैप्टर के अंदर टोटल कितने पार्ट्स थे? चार पार्ट थे। कौन से चार पार्ट थे? डाई Hydrogen, hydrides, वाटर और Hydrogen पेरोक्साइड। तो हम बात करने वाले हैं अभी hydrides के बारे में। तो सबसे पहला तो सवाल ये आता है कि what are hydrides, ठीक है। सो hydrides क्या होता है, चलिए समझते हैं इसको भी हम लोग। मान लीजिए कि कोई एक एलिमेंट है और वो एलिमेंट अगर मान लीजिए Hydrogen से जुड़ जाता है तो उस एलिमेंट को हम कहेंगे, उस कंपाउंड को हम कहेंगे हाइड्राइड, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं है कि वो हमेशा दो Hydrogen से जुड़े या तीन Hydrogen से जुड़े, ये तो डिपेंड करता है कि उसकी वैलेंसी कितनी है। तो जैसे यहाँ पर बेरिलियम हाइड्राइड के एग्जाम्पल में आप देख रहे हैं कि बेरिलियम दो Hydrogen से जुड़ा है, जबकि डाइबोरेन के केस में आप देख रहे हो दो बोरोन है और छः Hydrogen है, तो ये hydrides हो गए। हाइड्राइड के मेनली तीन टाइप होते हैं, covalent hydride, ionic hydrides and metallic hydrides, ठीक है। अब ये टाइप कैसे है, क्यों है, इसको हम लोग थोड़ा डिटेल में समझते हैं, ठीक है। अरे वाह, तो एग्जाम्पल मैं फिर से दे देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो लिथियम हाइड्राइड, पहला जो यहाँ पर एग्जाम्पल है लिथियम हाइड्राइड। एच टू खुद भी एक हाइड्राइड है क्योंकि उसमें Hydrogen और दूसरा Hydrogen जुड़ा हुआ है। N H, sodium hydride, potassium hydride, rubidium hydride, ठीक है, सीजियम हाइड्राइड एंड एक्सेट्रा। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये सारे भी जो है, वैसे तो इसको Hydrogen फ्लोराइड कहते हैं, इसको Hydrogen क्लोराइड कहते हैं, लेकिन इन सभी को इन जनरल जैसे मैंने पहले भी कहा है कि टेक्निकली नहीं लेकिन कॉमनली इसको hydrides कहा जाता है। असल में हाइड्राइड शब्द का मतलब होता है Hydrogen with the negative charge. तो एच एफ में तो obviously it is Hydrogen plus one and fluorine which is minus one, ठीक है। लेकिन फिर भी हम लोग इन कॉमन एक ऐसे ही कहते हैं कि ये सारे Hydrogen के जो भी कंपाउंड है उसको हाइड्राइड की कैटेगरी में हम डाल देते हैं। हालाँकि टेक्निकली ये सही नहीं है। टेक्निकली सही क्या होता है, जब Hydrogen के ऊपर नेगेटिव चार्ज है तो ही उसको हाइड्राइड कहना चाहिए, लेकिन कॉमनली सारे कंपाउंड को, Hydrogen के कंपाउंड्स को आप हाइड्राइड कह सकते हैं, ठीक है। तो अभी आगे बढ़ते हैं कि hydrides जो होते हैं उसके जो टाइप हमने बात करी, बराबर। तो पहला टाइप मैंने बताया था आयोनिक और सलाइन हाइड्राइड, दूसरा था कोवेलेंट हाइड्राइड एंड तीसरा जो है वो है मेटालिक और नॉन स्टोइशियोमेट्रिक hydrides. तो आयोनिक हाइड्राइड कौन से होते हैं, तो एस ब्लॉक के एलिमेंट्स जो भी कंपाउंड बनाते हैं, बराबर, ये सारे आपके आयोनिक हाइड्राइड में आएँगे। पी ब्लॉक के जो भी कंपाउंड Hydrogen के बनेंगे वो सारे कोवेलेंट हाइड्राइड में आएँगे, और जो डी और एफ ब्लॉक के जो कंपाउंड्स बनेंगे वो सारे आपके मेटालिक hydrides में आएँगे, ठीक है। अब इनका डिफरेंस क्या है वो हम समझते हैं, नहीं तो ऑब्वियस सा क्वेश्चन हमारे मन में आएगा कि सर सोडियम, पोटेशियम, लिथियम ये सब भी तो मेटल है, तो इनके हाइड्राइड को हम मेटालिक हाइड्राइड क्यों नहीं कहते? तो क्या इनकी डेफिनेशन में फ़र्क है और इनका क्या मतलब होता है, हम लोग वन बाय वन समझेंगे। पहले आप तीनों को याद कर लीजिए, ionic hydride, metallic hydride and covalent hydride, ठीक है।
और आयोनिक हाइड्राइड की अगर हम बात करें तो एस ब्लॉक के जो एलिमेंट्स है, मतलब आपके लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, मतलब पहला जो ग्रुप है अल्कली मेटल का वो, और दूसरा जो ग्रुप है that is alkaline earth metal का वो, ये सारे आपके आयोनिक हाइड्राइड में आते हैं। हालाँकि बेरिलियम और मैग्नीशियम के जो हाइड्राइड है उसमें काफ़ी कोवेलेंट कैरेक्टर होता है। फिर भी एक हम लोग अगर आपको इन जनरल कोई कभी पूछे कि भाई आयोनिक हाइड्राइड कौन से होते हैं, तो आप कह सकते हैं कि एस ब्लॉक के जो भी हाइड्राइड है वो सारे आयोनिक हाइड्राइड होते हैं, ठीक है। ये सारे स्टोइशियोमेट्रिक कंपाउंड होते हैं। अब ये स्टोइशियोमेट्रिक कंपाउंड का मतलब आप ये लेक्चर के एंड में और शायद बेहतर समझेंगे, तो अभी मैं फिर भी आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए मैग्नीशियम हाइड्राइड है, तो मैग्नीशियम की वैलेंसी दो है, तो इसके लिए उससे दो Hydrogen जुड़ते हैं, बराबर। तो इस तरह से हमेशा मैग्नीशियम हाइड्राइड आप चाहे कहीं से भी उठाओ, चाहे अमेरिका से मंगा लो और चाहे आप इंडिया से मंगवा लो, मैग्नीशियम हाइड्राइड की जो रेशियो है वो वन इस टू टू ही रहेगी। मोलार रेशियो उसकी one is to two fix है, बराबर है। इसी को आप लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन भी कहते हो, इजंट it. तो जब भी किसी कंपाउंड में law of constant proportion valid होता है उसे स्टोइशियोमेट्रिक कंपाउंड कहा जाता है। अभी एच टू ओ हमेशा एच टू ओ ही होता है, कभी ऐसा नहीं होता है कि H two O one point five, ऐसा होता है कभी? <laughs> ऑब्वियसली नहीं होता है। तो स्टोइशियोमेट्रिक कंपाउंड का मतलब ये होता है कि जिसमें जो रेशियो है वो फिक्स रहती है, ठीक है। अभी इसमें और बात करते हैं हम लोग S block elements which are highly electropositive and beryllium and magnesium hydride are polymeric in nature. तो ये भी आपको याद रखना है, ये कई बार आपको एमसीक्यू में ना ट्रू फॉल्स के स्टेटमेंट की तरह पूछा जाता है। तो ट्रू फॉल्स में कैसा ना कि आपको स्टेटमेंट दिया रहेगा कि बेरिलियम हाइड्राइड is dimeric, तो आपको जवाब देना होगा कि ना ना इजी इजी अन्ना, ये डायमरिक नहीं, ये तो पॉलीमरिक है। फिर ये कंपाउंड जो क्रिस्टलाइन होते हैं, ऑब्वियसली जैसे कि मैंने पहले ही बता दिया कि ये सारे आयोनिक है और आयोनिक कंपाउंड क्रिस्टलाइन होता ही है, उनकी मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट भी हाई होती है, बराबर है। और आयोनिक कंपाउंड है तो नेचुरली क्या वो सॉलिड स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेंगे? ऑब्वियसली नहीं। क्या वो मोल्टन स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेंगे? ऑफकोर्स यस। क्या वो एक्वा स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेंगे? ऑफकोर्स यस। तो कोई भी आयोनिक कंपाउंड हो, हाइड्राइड के ही क्यों, किसी भी आयोनिक कंपाउंड की आप बात करो तो मोल्टन और एक्वा स्टेट में वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं, जबकि आपका जो सॉलिड स्टेट रहेगा उसके अंदर वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करेंगे। अब इसकी इलेक्ट्रोलाइसिस की हम बात करते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल सा टॉपिक है। तो इलेक्ट्रोलाइसिस में क्या होता है कि hydrogen gets deposited at anode and this confirms the presence of hydride ion. देखिए अगर मान लीजिए सोडियम हाइड्राइड के अंदर जो Hydrogen है वो अगर माइनस वन में नहीं होता तो क्या वो हाइड्राइड होता था? ऑफकोर्स नहीं होता था। सो हाइड्राइड है, इस बात का प्रमाण क्या है? ये इसी बात का प्रमाण है इलेक्ट्रोलाइसिस कि Hydrogen एनोड पर गया। एनोड पर गया क्यों? क्योंकि वो माइनस था। तो मान लीजिए अगर मैंने यहाँ पर एक इलेक्ट्रोलाइटिक वेसल लिया है और हमने यहाँ पर ले लिया एनोड और हमने ले लिया कैथोड और इसको हमने इलेक्ट्रोलाइटिकली मतलब कनेक्शन दे दिया है और अंदर जो सोल्यूशन हमने लिया हुआ है, not solution, जो हमने यहाँ पर मोल्टन ये लिया हुआ है वो है आपका let's say sodium hydride, ठीक है। तो सोडियम हाइड्राइड है, तो अगर ये आपका पॉजिटिव टर्मिनल है और ये नेगेटिव टर्मिनल है तो sodium will go towards cathode and hydrogen will go towards anode, and that proves that hydrogen getting liberated at anode. This proves that hydrogen is in the minus one oxidation state in hydrides. Okay, that's clear. Another interesting point जिसके ऊपर सवाल आता है वो ये है कि अगर मैंने सोडियम हाइड्राइड का एक्वस मिक्सचर लिया तो क्या जमा होगा कैथोड पर और एनोड पर। This is very interesting. अभी आपने क्या लिया है, एन ए एच, ठीक है, आपने लिया है एन ए एच लिया है, बराबर। तो आपके पास में एन ए प्लस है और एच माइनस है, पर आपने एक्वस लिया हुआ है, तो एक्वस के अंदर फिर पानी का एच प्लस भी तो होगा ना, और पानी का ओ एच माइनस भी तो होगा ना। So now there will be competition, H plus और एन ए प्लस में कॉम्पिटिशन होगा, तो ऑब्वियसली जीतता कौन है हमेशा, Hydrogen, जो लेस रिएक्टिव है वही डिपॉजिट होगा। तो आप देखोगे क्या कि पॉजिटिव टर्मिनल के ऊपर, कैथोड के ऊपर यहाँ पर Hydrogen गैस जमा होने लगेगा। And at the same time if you are talking about H minus and O H minus, then as you already seen कि हाइड्राइड जो है वो एनोड के ऊपर जाता है, तो एनोड के ऊपर भी Hydrogen गैस डिपॉजिट होगा। So that's a wonderful thing here कि एन ए एच की जो आपकी सोल्यूशन रहेगी उसका अगर आप हाइड्रोलिसिस का, सॉरी इलेक्ट्रोलाइसिस करोगे, सो, अ, कटायन में भी Hydrogen जा रहा है कैथोड पर और अनायन में भी Hydrogen जा रहा है एनोड पर, और इस तरह से एन ए ओ एच बच जाएगा, मतलब solution will turn alkaline and दोनों ही इलेक्ट्रोड के ऊपर Hydrogen गैस डिपॉजिट हो रहा है, ठीक है। तो होपफुली आपको ये, अ, समझ में आ गया, क्लियर हो गया। अभी हम आगे बढ़ते हैं, इसको इसी इलेक्ट्रोलाइसिस को हम लोग थोड़ा इसको हम यहाँ पर ऐसे भी देख सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर हमने लिया है लिथियम हाइड्राइड, और लिथियम हाइड्राइड का हमने सॉलिड स्टेट लिया तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर रहा है, बल्ब ग्लो नहीं हो रहा है, बराबर है। सो, अ, लेकिन अगर आप जानते हो कि मोल्टन और एक्वा सोल्यूशन तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, तो हमने कैथोड और एनोड ली है, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो रही है नेगेटिव टू पॉजिटिव की ओर, बराबर है। और मोल्टन लिथियम हाइड्राइड लिया हुआ है, एक्वस है नहीं, तो हमारे पास में दो ही आयन है, लिथियम आयन्स है और हाइड्राइड आयन है। तो लिथियम जो कि कटायन है वो कैथोड पर डिपॉजिट हो रहा है और हाइड्राइड जो कि एनायन है वो एनोड पर डिपॉजिट हो रहा है। तो इस तरह से आपका जो कैथोड है वहाँ पर लिथियम मेटल आपको डिपॉजिट हुई मिलेगी और एनोड पर Hydrogen गैस के बुड़बुड़ नजर आएँगे। ऑलराइट, सेम वे आप सोडियम हाइड्राइड के लिए भी वैसा ही कर सकते हो। और सोडियम हाइड्राइड के अंदर अगर हमने पानी डाला, हाइड्रोलिसिस किया तो क्या होगा, तो H plus अपना, अ, चला जाएगा दूसरे H minus के साथ में और डाई Hydrogen गैस लिबरेट होगा और Na की जोड़ी बन जाएगी OH के साथ में और वो बन जाएगा NaOH। Ionic hydride show salt like behaviour और इसीलिए इसे सलाइन हाइड्राइड भी कहा जाता है। ऑलराइट, now next point.
चल भाई, अरे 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 चलो, okay. So saline hydride react violently with the water producing the dihydrogen gas. Now the question is why do they react violently? शांति से रिएक्ट नहीं कर सकते क्या? और जी जी अन्ना, ये देखिए यहाँ कैसा हो रहा है, एन ए एच है और एच ओ एच है। अभी अभी आपने वो एनिमेशन के अंदर भी वही सेम चीज़ देखी, तो एच प्लस होता है और ओ एच माइनस होता है, एन ए प्लस होता है और एच माइनस है, तो एन ए प्लस और ओ एच माइनस की जोड़ी बन के एन ए ओ एच बन गया, और एच प्लस और एच माइनस की जोड़ी बन के क्या बन गया, Hydrogen बन गया। ठीक है, अब Hydrogen गैस लिबरेट हो रही है, आप तो जानते ही हो Hydrogen कंबस्टिबल है, तुरंत फायर कैच कर सकता है, और, अ, क्योंकि रिएक्शन, अ, एक्वस मीडियम में हो रहा है, ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन भी है, तो एक्सोथर्मिसिटी और प्लस आपका क-, कंबस्टिबल Hydrogen गैस, इसीलिए वो फायर भी कैच कर सकता है, और इसीलिए हम क्या कहते हैं कि ये रिएक्शन कैसा है, वायलेंट है। अभी इसमें एक और महत्वपूर्ण पॉइंट ये है, ये आपके, अ, कई बार, अ, इसमें आया हुआ है एंट्रेंस में, तो इसको ध्यान रख लीजिए, रिएक्शन आपको एज it is याद कर लेना है। लिथियम हाइड्राइड जो है, वैसे तो ये बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट हो सकता था, because lithium है तो डेफिनेटली, अ, हाइड्राइड डो, डोनेट वो करेगा, तो बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, लेकिन उसके जो, अ, आयोनिक कैरेक्टरिस्टिक है वो कंपेरेटिवली फिर भी कम है। तो वो बढ़ाने के लिए हमने क्या करा, उसको एल्यूमिनियम क्लोराइड के साथ में रिएक्ट कराया और उसका बन गया लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। यस, ये आपका बन गया lithium aluminium hydride, L A H, आपका क्या बोलते हैं, राजा रिड्यूसिंग एजेंट है ना। So L I L H four is a Raja reducing agent. So L A H के अंदर जो दिक्कत है वो ये है कि उसकी कोवेलेंट नेचर है, तो उसको थोड़ा और आयोनिक बनाने के लिए हमने क्या कर दिया, उसको एल्यूमिनियम के साथ में ट्रीट किया। सेम आप, अ, अगर, अ, बोरो, बोरेन के साथ में करते, बी टू एच सिक्स मतलब डाइबोरेन, तो डाइबोरेन के साथ में ट्रीट करोगे एल आई एच को तो आपको मिलेगा लिथियम बोरोहाइड्राइड। और एल आई एच की जगह पे ऑब्वियसली अगर आप एन ए एच लेते हैं, सोडियम हाइड्राइड लेते हैं, तो आपको क्या मिलेगा, सोडियम बोरोहाइड्राइड। ठीक है, सो ये लाइन याद रख लीजिए, lithium hydride is rather unreactive and at a moderate temperature with O two and C L two. Uh, it is therefore used in the synthesis of other useful hydride, that is lithium aluminum hydride and lithium borohydride, or even if you take sodium hydride that will form sodium borohydride. So these are good reducing agents. Okay, चलिए, तो ये अपना आयोनिक हाइड्राइड हो गया सब कुछ इसका। अब आगे बढ़ते हैं कोवेलेंट हाइड्राइड के बारे में। तो कोवेलेंट हाइड्राइड कैसे होता है? तो कोवेलेंट हाइड्राइड आपके पीरियोडिक टेबल में कहाँ बिलोंग करेंगे? ये बिलोंग करेंगे आपके पी ब्लॉक के अंदर। ठीक है, तो आपका एस ब्लॉक था वो क्या था? आयोनिक हाइड्राइड। तो पी ब्लॉक क्या है आपका?
क्या है? कोवेलेंट हाइड्राइड। इसे मॉलिक्यूलर हाइड्राइड भी कहा जाता है। क्यों? Because it simply forms a molecule which is a covalent. ठीक है, वैसे तो मॉलिक्यूल एल I H भी था, लेकिन फिर भी उसको हम मॉलिक्यूलर हाइड्राइड नहीं कहेंगे, उसको हम आयोनिक या सलाइन हाइड्राइड कहेंगे। तो कोवेलेंट हाइड्राइड के अंदर पी ब्लॉक जैसे कि मीथेन हो गया सी एच फोर, एमोनिया हो गया N H three, water H two O, H F, ये सारे के सारे नॉन मेटल के साथ में जो भी Hydrogen जुड़ा हुआ है उसे आप क्या कह सकते हो? Covalent hydride. ऑब्वियसली क्योंकि नॉन मेटल आपके कौन से ग्रुप के अंदर है, ब्लॉक के अंदर है, पी ब्लॉक। तो पी ब्लॉक के अंदर जो है आपके नॉन मेटल्स है, और इसीलिए पी ब्लॉक के जो भी hydrides है, ऐसा नहीं कि सिर्फ नॉन मेटल है, वहाँ पर मेटल्स भी है, लेकिन उन सारे हाइड्राइड को हम इन जनरल क्या कहते हैं? कोवेलेंट हाइड्राइड या molecular hydride. They are covalent and hence they are volatile compound. देखिए ये एकदम वॉलेटाइल कंपाउंड मतलब वो होता है जो आसानी से उड़ जाता है। अब मीथेन उड़ क्या जाएगा, वो पहले से उड़ेला ही रहता है। अमोनिया जो रहता है वो भी गैसियस स्टेट में ही पाया जाता है, बराबर है। तो एच एफ और एच टू हालांकि लिक्विड है, लेकिन वो गर्म करने पर उड़ तो जाएंगे ही ना, जबकि सोडियम हाइड्राइड या लिथियम हाइड्राइड को गर्म करेंगे तो वो इतनी आसानी से वो लोग उड़ते नहीं हैं। They are in solid state, whereas H two O H F these are in the liquid state. ठीक है, तो ये आसानी से उड़ जाते हैं, मतलब वॉलेटाइल है, और इनकी boiling point melting point naturally कम होगी क्योंकि वो कोवेलेंट है। जो आयोनिक कंपाउंड होते हैं उनकी मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होती है और कोवेलेंट की मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट कम होती है। तो क्या याद रखना है, covalent hydrides are volatile compound. ठीक है, Now according to the number of electrons that you know uh, uh, are involved in the bonding, molecular hydrides are mainly classified into three categories: electron deficient hydrides, electron precise hydrides and electron rich hydride. So let us understand them one by one. Okay, तो जैसे मैंने अभी भी आपको बताया कि पी ब्लॉक जो है आपका कौन सा बनाता है, कोवेलेंट हाइड्राइड बनाएगा। ग्रुप नंबर तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह सब बनाएगा। अठारह नंबर फैमिली ऑब्वियसली नोबेल है तो वो नहीं बनाती। और कोवेलेंट हाइड्राइड के तीन टाइप मैंने बताए, electron deficient hydride, electron precise और electron rich. So let's have a look at electron deficient first. So electron deficient hydride group number thirteen बनाएगा। ठीक है, तो ग्रुप नंबर थर्टीन में कौन है, boron, aluminium, gallium, indium, thallium, ये सारे जो है इनके पास में लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं। ठीक है, तो चलिए एक, एक डायग्रामेटिकली मैं उसको ले लेता हूँ आपको इसे। आ, मान लीजिए हमने यहाँ पर लिया है बोरॉन, बराबर। बोरॉन कितने बॉन्ड बनाता है, तीन, एक, दो और तीन, तो उसका बन गया बोरेन, बी एच थ्री बन गया। ठीक है, अब बोरॉन के लास्ट शेल में आप देखिए उसके पास में कितने इलेक्ट्रॉन थे, एक, दो और तीन इलेक्ट्रॉन थे। ठीक है, अभी Hydrogen ने उसको और एक इलेक्ट्रॉन इसने दिया, इसने और एक इसने, तो कुल मिला के कितने हो गए, छः इलेक्ट्रॉन हो गए।
तो भाई इसकी तो ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। और जब ऑक्टेट कंप्लीट ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है तो इसके लिए उनके पास में एक एम्प्टी पी ऑर्बिटल भी है। स्मार्ट बच्चे जानते हैं एनओसीबी का कॉन्सेप्ट जिनका क्लियर है, वो ये जानते हैं कि बोरेन के पास में एक खाली पी ऑर्बिटल आएगी और खाली पी ऑर्बिटल है तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन लिए जा सकते हैं। इसके लिए वो क्या हो गया? लुईस एसिड इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर और ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। तो आपको ये खास याद रखना है, ग्रुप थर्टीन के जो हाइड्राइड होते हैं वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, इसलिए वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेंगे और इसके लिए वो लुईस एसिड कहलाएँगे। ठीक है, फंडा क्लियर हो गया, बराबर है। तो ये बोरेन की मैंने बात करी। बोरेन को ज़रा ध्यान से देख लीजिए और याद रखिए, इसी वीडियो के एंड में मैं एक मज़ेदार बात आपसे करूंगा बोरेन के रिलेटेड। ठीक है, अभी बोरेन के बाद हमने बात करनी इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज वाले हाइड्राइड के बारे में। तो electron precise hydrides are formed by group number fourteen. तो जैसे हम इसमें कार्बन की बात करते हैं तो कार्बन जो है वो क्या बनाता है, मीथेन बनाता है। So let us take that. यहाँ पर हमने लेना है कार्बन, और कार्बन ने कितने बॉन्ड बनाए, छः बॉन्ड। क्या है छः बॉन्ड, भूत कितने बॉन्ड बनेंगे, चार। उंग में तो नहीं है ना। हम्म, तो चार बॉन्ड बने। एक बॉन्ड में क्या होता है, दो इडली होता है कि दो सांभर होता है? ऑफकोर्स क्या होता है, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, बराबर है। तो चार बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। तो इसकी तो ऑक्टेट कंप्लीट है भाई। तो ये इलेक्ट्रॉन देगा कि लेगा, काय को देगा सर, ऑक्टेट कंप्लीट है ना। अच्छा लेगा ना, अरे काय को लेगा सर, ऑक्टेट कंप्लीट है ना। तो मंजे हम क्या कह सकते हैं भाई, ये इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज है, ना इन्हें इलेक्ट्रॉन लेने की ज़रूरत है ना इलेक्ट्रॉन देने की ज़रूरत है। तो ग्रुप नंबर फोर्टीन वाले जो hydrides है, जो कि टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में रहेंगे ऑब्वियसली, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है, ये वाले जो हाइड्राइड है ये आपके ना तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है ना ही इलेक्ट्रॉन रिच है। कैसे है ये, इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं अगला मॉलिक्यूलर हाइड्राइड में तीसरा type, that is electron rich hydride. ठीक है, सो इलेक्ट्रॉन रिच हाइड्राइड कौन बनाएगा, बाकी बचे हुए ग्रुप। ग्रुप नंबर थर्टीन आपका कौन सा था, डेफिशिएंट वाला। चौदह नंबर कौन सा था, प्रिसाइज वाला। तो अभी पंद्रह, सोलह और सत्रह जो है, इन तीनों के पास में लोन पेयर है। स्मार्ट बच्चे जानते हैं नाइट्रोजन के पास में एक लोन पेयर, ऑक्सीजन वाली फैमिली में दो लोन पेयर और फ्लोरीन फैमिली में तीन लोन पेयर। तो ये सब लोन पेयर वाले हैं, माने इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं, और इसीलिए ये क्या कहलाएंगे, इलेक्ट्रॉन रिच hydrides. ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन रिच हाइड्राइड की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसमें कौन-कौन आ गया, नाइट्रोजन आ गया, ऑक्सीजन फैमिली आ गया और हेलोजन फैमिली आ गया। और ये ऑब्वियस सी बात है, बार बार बताने की ज़रूरत नहीं है, नाइट्रोजन के पास में एक लोन पेयर है, वाटर में दो लोन पेयर आएंगे और Hydrogen फ्लोराइड में तीन लोन पेयर आएंगे। तो इसीलिए वो लोग इलेक्ट्रॉन डोनर बन गए। और जब वो इलेक्ट्रॉन डोनर बन गए तो वो क्या कहलाएंगे, लुईस बेस, इलेक्ट्रॉन बेस। ठीक है, तो ये लोग इलेक्ट्रॉन रिच हाइड्राइड है, लुईस बेस है, इलेक्ट्रॉन डोनर है। ठीक है, अब आगे बात करते हैं, अगला जो है आपका अभी तीसरा type of hydride, that is metallic hydride. अभी मेटालिक हाइड्राइड जो रहते हैं इनको नॉन स्टोइशियोमेट्रिक हाइड्राइड भी कहा जाता है। वो समझने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि भाई ये मेटालिक हाइड्राइड कौन से है। तो आपका जो एस ब्लॉक है वो तो आयोनिक है, पी ब्लॉक है वो आपका कोवेलेंट है, तो डी एंड एफ ब्लॉक जो है ये एलिमेंट आपके मेटालिक हाइड्राइड में आएँगे। पर भले बाकी में मेटल रहा तो भी इन्हीं को मेटालिक हाइड्राइड कहेंगे। पैलेडियम हाइड्राइड, जर्कोनियम हाइड्राइड, ये सारे उसके एग्जाम्पल है। ऐसे कई सारे हाइड्राइड इस वाली फैमिली बनाती है। लेकिन एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है, ये फैमिली में थर्ड नंबर फैमिली, फोर्थ और fifth number family, D F block की जो तीन फैमिली है, ये लोग तो हाइड्राइड बना लेते हैं, बराबर है। और आपका जो अगले जो बाकी जो ग्रुप है नौ दस ग्यारह बारह, सॉरी दस ग्यारह बारह, वो भी बनाते हैं। सिक्स नंबर फैमिली में सिर्फ और सिर्फ क्रोमियम है जो हाइड्राइड बनाता है, ठीक है, बाकी लोग हाइड्राइड बनाते नहीं हैं। सो क्रोमियम की हाइड्राइड क्या है, C R H, that is chromium hydride. Seven eight nine ये तीनों ग्रुप के मेंबर्स हाइड्राइड बनाते नहीं हैं और इन्हें पीरियोडिक टेबल में हाइड्राइड गैप के नाम से जाना जाता है। तो मैं आपसे पूछूँगा वाइवा में कि what is hydride gap, so you have to tell me group number seven and eight and nine they do not form hydrides which is referred as a hydride gap. मतलब ये पूरी की पूरी फैमिली नहीं बना रही है। बाकी फैमिलीज में भी कई जगहों पे कुछ कुछ एलिमेंट हाइड्राइड नहीं बनाते, जैसे गोल्ड है, सिल्वर है, ये लोग भी हाइड्राइड नहीं बनाते, लेकिन फिर उनके फैमिली में दूसरे कुछ मेंबर हैं जो हाइड्राइड बना लेते हैं। लेकिन seven eight nine family member ऐसे हैं कि जो हाइड्राइड बिल्कुल नहीं बनाते, मतलब iron, cobalt, manganese, technetium, ruthenium, rhodium, ये सारे नाम याद करने की जरूरत नहीं है, खाली याद रख लीजिए एटलीस्ट पहले के तीन मैंगनीज, आयरन एंड कोबाल्ट, माने सेवन एट नाइन, ये तीन फैमिली वाले hydrides बनाते नहीं हैं और इन्हें हाइड्राइड गैप के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर भी आप पिक्चर में सेम चीज़ देख रहे हैं, क्या मैंने लिया हुआ है यहाँ पे, देखिए आप, पहला वाला जो मैंने बताया था मैंगनीज आयन और कोबाल्ट वाली। अच्छा, ये वाले पीरियोडिक टेबल में थोड़ी सी एरर है, ये भुज जैसा है, स्कैंडियम फैमिली दी हुई है, यट्रियम फैमिली दी हुई है, लुटेशियम वाली जो पूरी एक रो यहाँ पर मिसिंग है, बराबर है, तो वो समझ लेंगे ना, ठीक है, that's okay. But यहाँ पर आपको जो मेन पते की बात वो है कि सेवन एट नाइन फैमिलीज है हाइड्राइड गैप, ठीक है, और सिक्स नंबर फैमिली में केवल एक अकेला लौता क्रोमियम ही है जो हाइड्राइड बनाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी they can conduct heat and electricity, solid state में भी हीट इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, but not as efficiently as the parent metal could have. मतलब अगर मान लीजिए मेरे पास में क्रोमियम हाइड्राइड है तो क्रोमियम जैसी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है वैसा क्रोमियम हाइड्राइड नहीं करेगा, बराबर है। तो क्रोमियम हाइड्राइड कर सकता है लेकिन बहुत कम करेगा, उसके पेरेंट मेटल क्रोमियम जैसा नहीं करता है। अभी ये जो रहते हैं ये ऑलमोस्ट ऑलवेज नॉन स्टोइशियोमेट्रिक होते हैं, बराबर है। They are having deficiency of hydrogen. अभी सर ये डेफिशिएंसी ऑफ Hydrogen ये कुछ फंडा समझा नहीं, नॉन स्टोइशियोमेट्रिक मतलब।
तो जरा अभी आपकी स्क्रीन पर जो ये चपड़गंजू लोग आए इनके फॉर्मूला देखो। L A H two point eight seven, ytterbium hydride, ytterbium H two point five five, titanium hydride T I H one point five to one point eight. हैं, ये तो सर अजीब है, ऑब्वियसली अजीब है। हम कोई भी कंपाउंड बनाते तो कैसा रहता है, उसमें नीचे कैसा रहता है, वाटर लिखना है तो कैसा एच टू ओ लिखते हैं। हम ऐसा कभी लिखते हैं कि H one point three three O, ऐसा कभी कोई कंपाउंड देखा है क्या हमने? नहीं देखा है। लेकिन ये भूत जैसे कंपाउंड ऐसे ही एग्जिस्ट करते हैं। तो बहुत बड़ा एक क्वेश्चन आता है, ऐसे कैसे कोई मतलब आधा Hydrogen जुड़ा, ऐसा कभी कुछ हो सकता है क्या? तो ऑब्वियसली आंसर is no, ऐसा नहीं हो सकता है। तो फिर सर ऐसा हुआ कैसे, मतलब ये इस तरह से इनकी जो स्टोइशियोमेट्री जो है वो पूरी हिलेली क्यों है? पहले तो ये याद रखो कि इनकी स्टोइशियोमेट्री हिलेली है, मतलब, मतलब कुछ भलता ही है, इसके लिए इसको आप नॉन स्टोइशियोमेट्रिक कहोगे, ठीक है। अब मान लीजिए भाईंदर में से आपने टाइटेनियम हाइड्राइड निकाला, तो भाईंदर का टाइटेनियम हाइड्राइड जो है वो T I H one point six आ रहा है, ठीक है। लेकिन वही जाके मैंने मीरा रोड में ज़मीन खुदाई की और वहाँ पर मेरे को टाइटेनियम हाइड्राइड मिला और वो मेरे को मिल रहा है T I H one point eight. तो क्या ये स्टोइशियोमेट्रिक रेशियो में बैलेंस करके पाया जा रहा है? The answer is no. मतलब ये यहाँ पर एक बहुत बड़े नियम का भी उल्लंघन कर रहा है। कौन सा नियम? लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। याद है ना, मैंने थोड़ी देर पहले कहा था, चाहे आप वाटर अमेरिका से लेके आओ कि भाईंदर का लेके आओ, वो है तो एच टू ओ, Hydrogen दो रहेगी, ऑक्सीजन एक रहेगी, ये तो फिक्स है। लेकिन इस तरह के जो कंपाउंड होते हैं, मेटालिक हाइड्राइड जो कंपाउंड है, इनकी जो स्टोइशियोमेट्री है वो फिक्स नहीं होती है, वेरिएबल होती है, बराबर है, बराबर। सर ये तो समझ गया, लेकिन वो ऐसा क्यों है वो बताइए अभी आप। तो ऐसा इसलिए है क्योंकि ये आप बाजू में स्ट्रक्चर देखिए अभी, ठीक है। ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हो इसमें ग्रे कलर के जो एटम है ये आपके मेटल एटम है, ठीक है। अब ये मेटल की जो एटम होते हैं एक पर्टिकुलर फैशन में अरेंज्ड होती है। यहाँ पर जो स्ट्रक्चर में आप, अ, मतलब, अ, स्क्रीन पर जो आप देख रहे हो इसे आप कहते हैं फेस सेंटर्ड क्यूबिक, ठीक है। क्या कहते हैं? Face centred cubic. तो जिनका, अ, फेस सेंटर्ड क्यूबिक पढ़ा के नहीं हुआ है, अ, दोस्त शुड रिलैक्स, बट बाकी जो है आप खाली अभी के लिए याद रख लीजिए, एक तरह की क्रिस्टलाइन अरेंजमेंट है। ऐसी अलग-अलग चौदह प्रकार की क्रिस्टलाइन अरेंजमेंट होती है, उसमें से एक क्रिस्टलाइन अरेंजमेंट जो आप यहाँ पर देख रहे हो वो है फेस सेंटर्ड क्यूबिक, बराबर है। अभी इसके अंदर आप देखो कि बीच-बीच में ना खाली जगहें होती है, ये जो खाली जगहें होती है उसको कहा जाता है वॉइड। क्या कहा जाता है उनको? वॉइड। और ये जो Hydrogen गैस है वो उस वॉइड में घुस जाता है, ठीक है। अब क्या होता है, कई कबार जरूरी नहीं कि सारे वॉइड ऑक्यूपाई हो जाए ना, कुछ कुछ वॉइड खाली भी रह जाएँगे। तो खाली जहाँ पर वॉइड रह गए तो इसकी वजह से क्या होगी, स्टोइशियोमेट्री बैलेंस नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो स्टोइशियोमेट्री बैलेंस नहीं होएगी, समझे। तो इसीलिए इनका जो रेशियो है वो वन इज टू वन या वन इज टू टू ऐसा नहीं आता है, बल्कि, बल्कि पॉइंट में आता है, ठीक है।
अभी एक नई मज़े की बात सुनो। अभी ये जो इंटरस्टिशियल हाइड्राइड का जो मैंने फंडा बताया ना, आगे चलकर पता चला कि भाई ये फंडा फ्लॉप है, बराबर, ये सबके लिए वैलिड नहीं है, बराबर है। मतलब hydrogen occupies interstitial spaces and इसी के कारण ये सारा डिस्टॉर्शन आ रहा है और इसीलिए इनका नाम इंटरस्टिशियल हाइड्राइड दिया गया था, बराबर। इनको इंटरस्टिशियल हाइड्राइड भी कहते हैं, क्यों? क्योंकि वो इंटरस्टिशियल स्पेसेस में जाके घुस जाते हैं, ठीक है। बट लेटर ऑन पाया गया कि सिर्फ nickel, palladium, cerium and actinium, इस तरह के जो मेटल्स हैं उनके हाइड्राइड इंटरस्टिशियल हाइड्राइड है, लेकिन बाकी हाइड्राइड जो है वो इंटरस्टिशियल नहीं थे, बराबर है, इंटरस्टिशियल नहीं थे। मतलब वो एक्चुअली में मेटल के साथ में जब जुड़ते हैं तो उसकी पूरी जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर है उसे ही बदल देते हैं, बराबर है। और इस बदले हुए क्रिस्टल स्ट्रक्चर के कारण आ, उनका जो परफॉर्मेंस रहेगा वो उस मेटल जैसा नहीं होता है, पेरेंट मेटल जैसा नहीं होता है, ठीक है। और जो नए जो डिस्कवरी हुई कि ये मेटल हाइड्राइड जो होता है वो इंटरस्टिशियल हाइड्राइड नहीं है, तो इससे ये भी पता चला हमें कि जो hydrides है वो इंटरस्टिशियल स्पेस ऑक्यूपाई ना करते हुए उनसे एक्चुअली में जुड़ के कंपाउंड बना रहे हैं, लेकिन कई जगहों पर ये कंपाउंड ना बन के सिर्फ मेटल आयन अकेले प्रेजेंट रहते हैं, मतलब उसकी जो जोड़ीदार Hydrogen है वो वहाँ पर नहीं होता और इसी के कारण वो नॉन स्टोइशियोमेट्रिक रह गए, ठीक है। तो ये एक फंडा हो गया नॉन स्टोइशियोमेट्रिक हाइड्राइड का। अब उसका जो मेन काम है ये सुनिए, तो hydrides जो होते हैं वो सॉरी मेटल्स जो होते हैं वो Hydrogen को एड्सॉर्ब करते हैं। कौन से metal? Transition metal, inner transition metal. इनके पास में Hydrogen को एड्सॉर्ब करने की एक बहुत बेहतरीन क्षमता होती है, ठीक है। और प्लेटिनम, पैलेडियम इस तरह के मेटल जो है ये तो अपने अंदर Hydrogen को अंदर खींच लेते हैं, मतलब एब्जॉर्ब कर लेते हैं, बराबर है, इनके वॉइड स्पेसेस में वो खींच लेते हैं। तो जब ऐसा जब वो Hydrogen को पकड़ के रख सकते हैं तो ये इसको हम कहते हैं ये मेटल Hydrogen को स्टोर कर रहा है। और जब ऐसे मेटल होते हैं जो Hydrogen को स्टोर कर सके तो उसका इस्तेमाल कैटालिटिक रिडक्शन के लिए किया जाता है। तो आप ऑलरेडी जानते हैं निकल है, प्लेटिनम है, पैलेडियम है, इस तरह के जो मेटल एटम्स है वो Hydrogen को लार्ज वॉल्यूम ऑफ Hydrogen को स्टोर करते हैं, इसीलिए इन्हें Hydrogen स्टोरेज भी कहा जाता है। सोर्स ऑफ एनर्जी की तरह भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, खास करके फ्यूल सेल के अंदर, ऑक्सीजन Hydrogen फ्यूल सेल। इसके ऊपर मैंने डिटेल में चर्चा अभी नहीं करी है, आपके NCERT में ये टॉपिक मेंशन्ड है, लेकिन हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री चैप्टर के अंदर Hydrogen oxygen fuel cell को और बेहतर तरीके से डिटेल में समझेंगे। बट तब तक के लिए आप ये मत भूल जाना कि प्लेटिनम और पैलेडियम ये हमारे लिए बहुत काम आने वाले हैं। क्यों? क्योंकि ये Hydrogen को स्टोर कर सकते हैं। ठीक है, सो, ये थे hydrides की बातें। ऑलराइट, तो यहाँ पर अपना Hydrogen टॉपिक क्या होता है, समाप्त। ठीक है, तो हाइड्राइड टॉपिक भी क्लियर हो गया अपना। अब NCERT में कुछ इंटेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व थे, उसके बेसिस पर मैंने यहाँ पर कुछ एक, अ, you know, a, discussion लिया हुआ है, तो स्मार्ट बच्चों के लिए एक्सक्लूसिव है ये। पहला सवाल है कि PCl5 और NCl5 इन दोनों में कौन एग्जिस्ट कर सकता है और क्यों एग्जिस्ट कर सकता है? तो जवाब है इसमें PCl5 exist करेगा लेकिन NCl5 exist नहीं करेगा। अब सवाल आता है कि ऐसा कैसे सर, फास्फोरस और नाइट्रोजन तो एक ही फैमिली वाले हैं, अगर फास्फोरस ने पाँच बॉन्ड बनाए हैं तो नाइट्रोजन क्या पाँच बॉन्ड नहीं बना सकता? तो जवाब है यस, वो नहीं बना सकता। क्यों नहीं बना सकता? क्योंकि नाइट्रोजन के पास में डी ऑर्बिटल नहीं होते हैं। सो नाइट्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करके डी सबशेल में नहीं भेज पाता, तो उसकी वैलेंसी जो है वो तीन तक सीमित है। मतलब नाइट्रोजन ज़्यादा से ज़्यादा तीन बॉन्ड बना सकता है, तीन कोवेलेंट बॉन्ड। चौथा बॉन्ड वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड लोन पेयर देके बना सकता है, लेकिन कोवेलेंट बॉन्ड जो है वो तीन ही बना पाएगा। ठीक है, जबकि फास्फोरस की आप बात करो तो फास्फोरस के पास में डी सबशेल है, एम्प्टी डी सबशेल, तो अपने एस सबशेल के इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करके वो डी सबशेल में भेजेगा। स्मार्ट बच्चे PCl5 की फॉर्मेशन को जानते हैं कि कैसे इलेक्ट्रॉन एक्साइट होता है और S P three D hybridised orbital बनते हैं और इस तरह से PCl5 form होता है। लेकिन NCl5 कैसे फॉर्म होगा जबकि उसके पास डी ऑर्बिटल है ही नहीं? समझ गए ना? तो इस बात को ध्यान रखिए, एमसीक्यू में इस तरह के सवाल आते हैं ट्रू फॉल्स स्टेटमेंट के लिए। अब दूसरा सवाल ये है कि PCl5 बनता है तो क्या PH5 बन पाएगा? ओके, अब फास्फोरस को तो कोई दिक्कत नहीं ना पाँच बॉन्ड बनाने में, तो वो Hydrogen से जुड़ के PH5 भी तो बना सकता है, बट जवाब है नो, इजी इजी अन्ना, ऐसा नहीं होना। फास्फोरस पेंटाहाइड्राइड नहीं बनाता है। फास्फोरस का सिर्फ तीन ही Hydrogen के साथ में जुड़ाव पॉसिबल है, जिससे बनता है PH3 और इसे कहते हैं फॉस्फाइन। ठीक है, इसको फॉस्फाइन या फॉस्फीन गैस भी कहा जाता है, लेकिन PH5 नहीं बनता। अब सवाल है कि ऐसा क्यों है नहीं बनता? तो PH5 के अंदर फास्फोरस की जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो प्लस फाइव है, बराबर है। तो फास्फोरस को प्लस फाइव में, आ, मतलब पाँच ऑक्सीडेशन स्टेट, मतलब not plus five exactly because hydrogen definitely यहाँ पर प्लस वन में, तो फास्फोरस माइनस फाइव कहलाएगा। लेकिन, आ, कहने का मेरा तात्पर्य है कि अगर Hydrogen को पाँच बॉन्ड बनवाने हैं तो उसे उतने इलेक्ट्रॉन फास्फोरस के एक्साइट करवाने होंगे।
ठीक है, जब Hydrogen फॉस्फोरस के इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करवा पाएगा तो ही वो पाँच बॉन्ड बना पाएगा ना। अब Hydrogen की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो लुल है, वो हेलोजन की जैसी इतनी स्ट्रांग तो उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है नहीं, बराबर। इसीलिए लोअर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के चलते पी एच फाइव नहीं बनता, जबकि क्लोरीन हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है, फ्लोरीन इलेक्ट्रोनेगेटिव है। ये लोग क्या करते हैं, फॉस्फोरस के इलेक्ट्रॉन को एक्साइट कराते हैं और उसके साथ में पाँच बॉन्ड बनाने के लिए एक एक single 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 electron generate कर देते हैं। समझ गए? तो इस तरह से P C L five exist करता है, लेकिन पी एच फाइव एग्जिस्ट नहीं करता। ठीक है, तो ये इन दोनों टॉपिक को आप समझ गए होंगे, इस पे एमसीक्यू आते हैं। अब बात करते हैं बोरेन जो होता है that is B H three, बराबर। तो नेचर में it exist as B H three या it exist as diborane that is B two H six. आपने कई बार सुना है डाइबोरेन को लेकर, ठीक है। जैसे आपने हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन करा अल्कोहल चैप्टर के अंदर, एमओपी ऑफ अल्कोहल में आपने हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन किया, तो उसमें हम बोरेन यूज करते हैं कि डाइबोरेन यूज करते हैं? Of course the answer is diborane. तो बी एच थ्री, ये मैंने आपको आज के टॉपिक में डिस्कशन में बताया था कि बी एच थ्री मैंने लिया था, बट रियलिटी ये है, सच बात ये है कि बोरेन एग्जिस्ट ही नहीं करता। बोरेन जो नॉर्मल रेगुलर स्टेट में, जो स्टैंडर्ड स्टेट में जब वो एग्जिस्ट करता है, so it always exist as a dimer. Dimer मतलब दो मॉलिक्यूल आपस में जुड़े हुए हैं। अब सवाल आता है ऐसा क्यों? बड़ा आसान है, चलिए देखते जाते हैं। ये आपका स्ट्रक्चर जो मैंने यहाँ पर लिया हुआ है बोरेन का लिया हुआ है, ठीक है। बोरेन हालांकि प्लेनर है, यहाँ पर इसको आप स्ट्रक्चर को प्लेन की तरह देखिए, बोरेन प्लेनर है, उसके पास में एक पी ऑर्बिटल खाली है, ठीक है। और अब दूसरा बोरेन है, इसके पास भी एक पी ऑर्बिटल खाली है। तो आ, एक इस बोरेन के पास में क्या है, थोड़ा है, थोड़े की ज़रूरत है, और दूसरे वाले बोरेन को भी ज़रूरत है। तो ये दोनों क्या करते हैं, आपस में एक दूसरे की मदद करते हैं, ठीक है। और जब आपस में एक दूसरे की मदद करते हैं तो क्या होता है, ये Hydrogen की जो इलेक्ट्रॉन थी वो इस ऑर्बिटल में वो उसको देगा, और ये बी एच वाला इलेक्ट्रॉन इधर इस एम्प्टी ऑर्बिटल के अंदर अपने इलेक्ट्रॉन देगा, और इससे बन जाता है बनाना बॉन्ड। क्या बन जाता है इससे? बनाना बॉन्ड, ठीक है। तो बनाना बॉन्ड क्या बनेगा, कैसे बनेगा? तो बनाना बॉन्ड ऐसे बनेगा कि ये जो इलेक्ट्रॉन है कभी इधर रहेंगे तो कभी इधर आ जाएंगे, ये देखिए अभी इधर आ गया। तो ये इलेक्ट्रॉन इस तरह से ये दो बोरोन के बीच में ऑसिलेट होते रहेंगे। उसी तरह से इस Hydrogen के इलेक्ट्रॉन भी दोनों बोरोन एटम के बीच में ऑसिलेट होते रहेंगे, समझ गए। इसीलिए borane always exist as what, diborane, ठीक है। तो यहाँ पर आप इंटरेस्टिंग फैक्ट को याद कर लीजिए, बोरोन के बोरेन डाइबोरेन में दो Hydrogen ऐसे हैं जिसको हम कहते हैं ब्रिजवासी Hydrogen. क्या कहते हैं? <laughs> ब्रिजवासी, ठीक है। क्यों ब्रिजवासी? क्योंकि वो ब्रिज की तरह काम कर रहे हैं।
और ये जो है, ये जो मैंने अभी हाईलाइट करे, ये चारों टर्मिनल Hydrogen कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? टर्मिनल Hydrogen. और जो बीच में जो है उसको हम क्या कहते हैं? ब्रिजवासी Hydrogen. मजे की बात यह है कि ब्रिजवासी Hydrogen में, ये देखो एक बॉन्ड में दो ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, मानते हो ना? अब यहाँ पर आप देखो ये बोरोन है और Hydrogen है, दो एटम है और दो इलेक्ट्रॉन उनके बीच में शेयर हुआ है। तो एक साधारण जो बॉन्ड होता है उसको हम हमेशा कहते हैं two C two E bond. है, ये क्या लिखा sir? Two C two E मतलब टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन। जैसे कि मान लीजिए हम बात कर रहे हैं एच सी एल, तो एच सी एल में कितने सेंटर है? दो सेंटर है, एक Hydrogen is a centre और क्लोरीन is a centre, और उनके बीच में इलेक्ट्रॉन कितने हैं? दो है। तो आप क्या कहोगे? Two centre two electron bond. अगर मान लीजिए मैंने ऐसा लिया है ओ डबल बॉन्ड ओ, तो मैं इसको क्या कहूँगा? Two C four E bond. क्यों ऐसा कहूँगा टू सी फोर ई? क्योंकि यहाँ पर दो सेंटर है और चार इलेक्ट्रॉन है, तो इसको मैं क्या कहूँगा? Two C four E elect bond. तो उसी प्रकार अगर आप यहाँ पर गौर से देखें तो ये जो हमारा Hydrogen है, इसके जो दो इलेक्ट्रॉन पहले यहाँ हुआ करते थे, अब वो ये तीन लोगों के अंदर शेयर की जा रही है, समझ रहे हो ना? और इसीलिए इसे हम कहते हैं three centre two electron bond, है ना मज़ेदार? तो आपको पूछा जाता है ये सवाल कि diborane contains three C two E bond, is it true? The answer is yes, it contains three centre two electron bond. Now similarly the above hydrogen is also having three center and only two electron. तो यहाँ पर टोटल दो बनाना बॉन्ड्स है, ये जो दो बॉन्ड मैंने हाईलाइट करे उसको बनाना बॉन्ड कहा जाता है, और इसके जो, अ, बॉन्डिंग नेचर है वो है थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन, ठीक है। जबकि बाकी जो चारों बचे हुए बॉन्ड्स है, ये चारों के चारों आपके रेगुलर बॉन्ड है, that is two centre two electron bond, ठीक है ना। ऑलराइट, अभी यहाँ पर एक और एक मज़े की बात मैं आपको बताता हूँ। बोरोन जो होता है वो जब Hydrogen से जुड़ेगा तो उसका जो स्ट्रक्चर बनता है वो कुछ इस प्रकार होता है, राइट, ट्राइगोनल प्लेनर, बराबर है। और उसके पास में एम टी पी ऑर्बिटल होती है। इस वक्त में इसके तीनों के तीनों Hydrogen एक ही प्लेन में है, क्यों ना हो, वो एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड जो है, ठीक है। लेकिन जब इसका डाइबोरेन बनता है, बराबर, तो इस स्ट्रक्चर को, इस थ्री डी स्ट्रक्चर को जरा गौर से देखिए। आप देखेंगे क्या देखेंगे, ये देखेंगे कि ये Hydrogen और ये Hydrogen देखो एक ही प्लेन में है, लेकिन ये Hydrogen और ये Hydrogen देखो ऊपर और नीचे जा रहा है, दिख रहा है। ये दो Hydrogen एक ही प्लेन में है और ये दो Hydrogen उसके परपेंडिकुलर प्लेन में नजर आ रहे हैं almost. Same is the case on this boron as well, क्योंकि जब वो डाइबोरेन बनता है तो उसकी हाइब्रिडाइजेशन sp2 से बदलकर sp3 हो चुकी है।
ठीक है। सो डाइबोरेन के अंदर बोरोन की हाइब्रिडाइजेशन sp3 है और अब वो टेट्राहेड्रल हो चुका है, ठीक है। तो अब सारे Hydrogen एक प्लेन में नहीं है, जो आपके टर्मिनल वाले चार है वो एक ही प्लेन में है, लेकिन ये जो ब्रिजवासी है वो प-, उसके परपेंडिकुलर प्लेन में है, almost perpendicular, not exactly all दो, because angle will be 104 का आपको फॉलो करना रहता है, आई मीन 104 से 109 what ever it is tetrahedral की एंगल, ठीक है। तो ये हो गया आपका डाइबोरेन, ठीक है। सो, अ, आशा करता हूँ आपको ये डाइबोरेन के बारे में जो मैंने बताया वो अच्छे से समझ में आ गया। Three C two E bond को लेकर और टर्मिनल और ब्रिज Hydrogen को लेकर, बनाना बॉन्डिंग को लेकर और हाइब्रिडाइजेशन को लेकर अक्सर सवाल जेईई के अंदर या नीट के अंदर आते रहे हैं, तो इस टॉपिक को अच्छे से समझ लीजिए और याद रखिए। Alright, then that's all for today. पुन्हा एकदा भेटूया, बाय बाय टाटा, फिर मुलाकात होगी। Thank you very much, God bless you all of you, bye bye, thank you.